फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पास्ट ईयर क्वेश्चंस। हमने आपको अपनी लास्ट वीडियो में प्रॉमिस किया था कि हम पास्ट ईयर क्वेश्चंस लेकर आएँगे। जो हमारा एग्ज़ाम अभी जिसका रिज़ल्ट आया है सीजीएल का, उसमें कुछ बच्चे क्वालिफाई हुए हैं AAO के लिए, तो उसके आज हम पास्ट ईयर क्वेश्चंस करेंगे डिस्कस। और इलेवेंथ क्लास के बच्चे अगर ये सोच रहे हैं कि उनके लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इससे आपका माइंड एकदम ओपन हो जाएगा कि कौन सा प्रिंसिपल कैसे अप्लाई होता है, कहाँ हम इसे यूज़ करते हैं। कॉन्सेप्ट्स वही होंगे जो हम अपनी वीडियोस, जो कि हमारी playlist बनी हुई है चैनल Dream Pathshala पर, वहाँ पे हमने वीडियोस में जो कॉन्सेप्ट अभी तक डिस्कस किए हैं, क्वेश्चंस अभी वही निकाले गए हैं। चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, creating provision for bad and doubtful debts is an application of which of the following principle. जब हमने कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल शुरू किया था, डिस्कस किया था, तब मैंने आपको बताया था ये प्रिंसिपल कहता है अगर कोई लॉस या एक्सपेंस है उसे पहले ही दिखा दो, दूर से ही दिख रहा है तो पहले ही दिखा दो, लेकिन अगर कोई इनकम और गेन है वो जब तक हो ना जाए, आप रिसीव ना कर लें, अक्रू ना हो जाए, तब तक आप नहीं दिखाएंगे। तो ये हमारा कहता है कंजर्वेटिज्म, या इसे हम कह देते हैं प्रूडेंस कॉन्सेप्ट भी। तो ये है इसका आंसर। अब provision for bad and doubtful debts होता क्या है? वो ये होता है कि जिन डेटर्स से, जिन्हें हमने उधार पे सामान दिया हुआ है, अगर वो कुछ सामान हमसे लेके तो चले गए लेकिन कुछ पेमेंट वो नहीं कर पाएंगे, हमें ऐसा लगता है, या वो नहीं दे पा रहे हैं, तो उनके लिए हम बनाते हैं प्रोविज़न बैड डेट्स का, कि अगर हमें बैड डेट हुआ तो हम यहाँ से उठा लेंगे पैसा, अमाउंट। ठीक है, तो ये हो गया इसका answer, option 3 conservatism is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है a company has a machinery costing 5 lakh, depreciation is charged as follows. 2010 में आया 50, 2011 में कर दिया 30,000, 2012 और 13 दोनों में कर दिया 50,000। अब हमने क्या पढ़ा था कि अगर कोई प्रिंसिपल या कोई मेथड आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें होनी चाहिए आपकी कंसिस्टेंसी।
क्योंकि ऐसा ना हो कि आप हर साल मेथड चेंज करते जा रहे हैं तो आपके जो यूज़र्स हैं अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के उन्हें दिक्कत होगी। कंपैरेबिलिटी जो होती है हमारी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो जाएगी। अब देखिए 2010 में तो आपने लगा दिया 50, 2011 में 30, तो अब आप इन दोनों ईयर्स को कैसे कंपेयर करेंगे, क्योंकि आपने मेथड ही चेंज कर लिया। तो ये पूछ रहा है कि यहाँ पे कौन सा प्रिंसिपल वॉयलेट हुआ है। वॉयलेट हुआ है हमारा कंसिस्टेंसी, और कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल हमारी मदद करता है अकाउंटिंग इक्वेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कंपेयर करने में। तो ये प्रिंसिपल हुआ है यहाँ पर वॉयलेट, उल्लंघन हुआ है इस प्रिंसिपल का। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा if a liability is decreased, हमारी इक्वेशन होती है L A is equal to L plus C. ये हमने डिस्कस किया था अपनी अकाउंटिंग इक्वेशन वाली वीडियो में। If a liability is decreased then for the asset to be constant there will be a corresponding, मतलब अगर हम लायबिलिटी डिक्रीज करते हैं और हम चाहते हैं कि असेट पे निल इफेक्ट, मतलब कोई अफेक्ट ना आए, तो क्या करना है, आपको सेम अमाउंट से कैपिटल इंक्रीज कर देनी है। क्यों? क्योंकि ये हमारी है इक्वेशन। इक्वेशन कहती है assets is equal to liabilities plus capital. अब अगर मान लीजिए लायबिलिटीज कम हो गई 5000 से, तो असेट हमें 5000 से ही बढ़ानी पड़ेंगी, तभी हमारी असेट पे निल इफेक्ट, कोई इफेक्ट शो नहीं होगा। यही वो कह रहा है, if a liability is decreased then for the asset to be constant there will be a corresponding increase in capital. Option number 1, increase in capital. ये हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के पूछता है withdrawal of goods from stock by the owner of the business. अगर ओनर कुछ गुड्स स्टॉक से लेकर जा रहा है for personal use, not for business use but for personal use, should be recorded by. उन्हें कहते क्या है, याद कीजिए, उसे कहते हैं हम ड्राइंग्स। और ड्राइंग्स हम दिखाते कैसे हैं जब हम एंट्री करते हैं? हमारी एंट्री होती है ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट, स्टॉक लेके गया तो परचेजेस, कैश लेके गया होता तो आता कैश। तो अब वो पूछ रहा है कैसे रिकॉर्ड होगा, ये हमने कर ली रिकॉर्डिंग, देखते हैं कौन सा ऑप्शन है।
यहाँ स्टॉक है नहीं, यहाँ कैपिटल है नहीं। Debit drawing account and credit stock account. Stock कह लीजिए या परचेजेस कह लीजिए, दोनों एक ही बात है। तो ऑप्शन हो गया third, debit drawing account and credit stock account. ये हो गई हमारी एंट्री। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following is true. अब स्टेटमेंट्स पढ़ेंगे और देखेंगे। Payment of liability causes an increase in owners equity. अब ये क्या होता है? ओनर्स इक्विटी हमने डिस्कस किया था अकाउंटिंग इक्वेशन में। कैपिटल दो तरीके से आता है, या तो आता है लोन या आता है ओनर का, जो हमने किया था एक्सटर्नल इक्विटी और इंटरनल इक्विटी। तो ये कह रहा है payment of liability causes an increase in owners equity. ऐसा तो कहीं नहीं पढ़ा हमने कि अगर हमारी लायबिलिटी माइनस हो गई तो मतलब हमारी कैपिटल ऐड हो गई, ऐसा तो कहीं भी नहीं पढ़ा, तो ये है गलत। फिर क्या कहता है? The collection of an account receivable will cause total assets to increase. अब अकाउंट रिसीवेबल कह लीजिए, बिल्स रिसीवेबल कह लीजिए या कह लीजिए डेटर्स। तो अगर हमने डेटर्स से कुछ पैसा रिसीव किया, अकाउंटिंग इक्वेशन पे चलते हैं, हमने डेटर्स से पैसा रिसीव किया, डेटर्स हो गए हमारे माइनस और पैसा रिसीव किया तो आ गया कैश। तो डेटर्स अगर दस हज़ार के थे वो कैश भी दस हज़ार का ही देंगे, तो यहाँ तो इफेक्ट नील पड़ गया, असेट में कोई इंक्रीज भी नहीं हुआ, कोई डिक्रीज भी नहीं हुआ, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी गलत है। अब नेक्स्ट क्या कहता है? नेक्स्ट कहता है accounting equation is assets plus liability, बिल्कुल गलत। अकाउंटिंग इक्वेशन है assets is equal to liabilities plus capital, ये भी गलत। तो ये तीन स्टेटमेंट हो गए गलत। अब लास्ट स्टेटमेंट है purchase of an asset either in cash और credit does not change the owner's equity. अब देखिए, अगर आपने असेट अपनी परचेज की तो असेट तो बढ़ गई। अब वो कह रहा है कैश या क्रेडिट, अगर आपने कैश दिया तो असेट हमारी कम भी हो गई, अगर आपने क्रेडिट पे लिया तो आपकी लायबिलिटी बढ़ गई, क्रेडिटर के नाम से आपकी लायबिलिटी बढ़ गई क्योंकि वो आपको उधार दे रहा है। तो यहाँ जो हमारा ओनर्स इक्विटी होता है वो तो अफेक्ट नहीं हुआ। यही क्वेश्चन कह रहा है कि purchase of an asset either in cash और credit does not change owners equity. ये स्टेटमेंट सही है बिल्कुल।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कॉन्सेप्ट सारे वही हैं जो हम डिस्कस कर चुके हैं। हमारी पुरानी वीडियोस देखिए, आपको सब क्लैरिटी आएगी। चलिए next question, which of the following is true when debtor pays his dues? Debtor जिसे हमने उधार पे सामान दिया है, वो पैसा दे रहा है, कैश दे रहा है, तो क्या होता है? Asset side of the balance sheet will decrease. Accounting equation करते हैं। डेटर्स हुए हमारे कम, कैश आ गया तो असेट्स ही बढ़ गए, तो असेट साइड हमारी डिक्रीज तो नहीं होगी, असेट साइड इंक्रीज भी नहीं होगी क्योंकि कम और ज़्यादा सेम अमाउंट से हो रहा है, तो ये दोनों हो गए गलत। लायबिलिटी विल इंक्रीज, लायबिलिटी का तो कोई नाम ही नहीं है, ये भी है गलत। There is no change in total assets और टोटल लायबिलिटीज, बिल्कुल सही, क्योंकि कम भी सेम अमाउंट से हो रहा है और बढ़ भी सेम अमाउंट से रहा है, सपोज टेन थाउजेंड, तो फोर्थ स्टेटमेंट सही है, there is no change in total assets और total liabilities. Next, only significant events which affect the business must be recorded as per the principle of. जब हमने डिस्कस किया था मटीरियलिटी प्रिंसिपल, वो कहता है all material facts and information that can affect the decisions of the stakeholders or users of the accounting information must be recorded. जो भी ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपका डिसीजन अफेक्ट कर सकती है, अगर आप कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या उधार देते हैं आप, तो ऐसा कोई डिसीजन अगर कोई भी इंफॉर्मेशन अफेक्ट करती है वो दिखाना चाहिए। ये प्रिंसिपल है हमारा मटीरियलिटी। ठीक है, कीवर्ड्स याद रखिए, सिग्निफिकेंट इवेंट्स। तो ये हो गया हमारा materiality principle. Next, treatment of goods given as free samples are. अब गुड्स हमारे गए फ्री सैम्पल्स, तो यहाँ तो आ गया free samples debit to purchases या स्टॉक, यही होती है हमारी एंट्री, हमने जर्नल में पढ़ा था। अब यहाँ पर गुड्स जा रहे हैं, परचेजेस माइनस हो रहे हैं, जब हम खरीदते हैं तो वो होता है डेबिट, तो जब जा रहे हैं तो वो हो गया क्रेडिट, तो परचेजेस हो गए माइनस। ऑप्शन क्या है? Deducted from purchases. Fourth is correct, it is deducted from purchases.
Next question, Shyam bought goods having list price पचास हज़ार from Ram, less बीस percent trade discount and two percent cash discount and paid forty percent by cheque. ये है कैलकुलेशन का खेल। वो पूछ रहा है what is the amount paid by Shyam, Shyam ने कितना दिया। तो पचास हज़ार पे जब आप लगाएंगे बीस परसेंट, वो आ गया एक हज़ार, सॉरी दस हज़ार, फाइव, और ये आ गया हमारा टेन थाउजेंड। ये तो आ गया दस हज़ार। अब बचा कितना आपका चालीस हज़ार, उस पे आप लगाएंगे दो परसेंट का कैश डिस्काउंट, ये हो गया, ये हो गए आठ सौ रुपये। अब बचे कितने, बचे हमारे पास thirty nine thousand two hundred. पे कितना कर रहा है, पे कर रहा है चालीस percent. Thirty nine thousand two hundred का आप निकालिए चालीस परसेंट, कितना आया, फोर टू ज़ा एट, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस तीन पंद्रह। आंसर है सेकेंड फिफ्टीन सिक्स एट ज़ीरो। ये हो गया हमारा क्वेश्चन। ये कैलकुलेशन थी प्योर। चलिए, periodic total of purchase day book, ये हमने अभी लास्ट लेक्चर में ही डिस्कस किया कि परचेज डे बुक का हम टोटल लेके जाते हैं परचेज अकाउंट के लेजर में डेबिट साइड पे। आंसर एकदम टिप्स पे, पीरियोडिक टोटल जो भी टोटल आया उसको कर दो डेबिट परचेज अकाउंट में। Correct answer is purchase account. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन। अब हमारा यहाँ क्वेश्चंस का डिस्कशन ख़त्म होता है आज के लिए। अभी हम और क्वेश्चंस लेकर आएंगे, जैसे जैसे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे वैसे ही क्वेश्चंस लेकर आएंगे। इनसे आपका थोड़ा माइंड खुला होगा, रिवीजन भी हुआ होगा। तो ये हमारा था आज का लेक्चर। बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को शेयर कीजिए लोगों के साथ, और भी क्वालिटी कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करेंगे, क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, मज़ा आएगा पढ़ने में। चलिए तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।